नमस्कार दोस्तों, आपका इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, पांच आतंकवादियों को गिरफ्तार करने के बाद Delhi police की स्पेशल सेल के डीसीपी प्रमोद सिंह कुशवाहा ने खुलासा करते हुए कहा है कि अफगानिस्तान में आईएसआई मौजूद है, वहां से टेरर फाइनेंस ऑपरेट होता है। कश्मीर टेरर नेटवर्क के जरिए ड्रग्स भारत भिजवाया जाता है। जब इंडिया में वह ड्रग्स बिक जाता है तो उसी के पैसे से ये लोग भारत में आतंकवाद को हवा देते हैं, आतंकवाद को फाइनेंस करते हैं। डीसीपी प्रमोद सिंह कुशवाहा ने कहा है कि जो लोग आतंकवाद के खिलाफ खड़े हो रहे हैं उनकी हत्या करवाई जा रही है, सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने की कोशिश हो रही है। इन सबका लिंक पाकिस्तान से है और इनका टारगेट किलिंग का प्लान था, लेकिन Delhi police और केंद्रीय एजेंसियों की कोशिश से यह लोग पकड़े गए हैं। पंजाब में टारगेट किलिंग का काम यही लोग अंजाम दे रहे हैं। दरअसल इस सबके पीछे पाकिस्तानी एजेंसी आईएसआई का हाथ है। जांच और पूछताछ में पता चला है कि पकड़े गए सभी आरोपी अपराधी हैं। इनमें आरोपी अयूब पठान का कनेक्शन हिजबुल मुजाहिदीन से है, वो हिजबुल का ओजीडब्ल्यू था। इनके संबंध पाकिस्तान में बैठे आतंकियों से है। पठान का भाई पीओके में रहता है। ये लोग ड्रग्स की तस्करी में शामिल हैं। पता चला है कि पाकिस्तानी एजेंसी आईएसआई खालिस्तानी और कश्मीरी आतंकियों का टेरर कनेक्शन बनाने की कोशिश कर रही है। बलविंदर सिंह हत्याकांड के पीछे भी इनका लिंक था। पंजाब के कई अपराधी और गैंगस्टर्स को इनमें शामिल किया जा रहा है। पंजाब के आतंकवाद को जिंदा रखने की कोशिश के सवाल पर डीसीपी कुशवाहा ने कहा कि बलविंदर जी आतंकवाद के खिलाफ बोला करते थे, उनको इसलिए मारा गया। उन पर पहले भी कई बार हमले हुए थे। पंजाब का कोई आम आदमी इनमें शामिल नहीं है, ना ही वहां के आम लोग इसमें विश्वास रखते हैं। खालिस्तानी विचारधारा को हवा देने के लिए गैंगस्टर्स का इस्तेमाल किया जा रहा है। पकड़े गए पंजाब के दोनों लड़के अपराधी हैं, इनका आपराधिक इतिहास है, इनके खिलाफ पहले से कई मुकदमे हैं। तो दोस्तों, ऐसी खबरों को जानने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं ताकि अगली खबर की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पर आ जाए।